अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome in the video. हमने जैसा आपसे कहा था कि अब हम एंटरप्रेन्योरियल प्रोसेस की तरफ जा रहे हैं, यानी इस वीडियो का एजेंडा बहुत सादा है। We are going to talk about the business opportunity. और ये सवाल हम सबके जहनों में आता है कि बिजनेस अपॉर्चुनिटी बेसिकली है क्या। आपके इर्द गिर्द जितने भी साथी होते हैं उन सब के पास कोई ना कोई बिजनेस आइडिया ज़रूर होता है। सिर्फ और सिर्फ चंद ही ऐसे लोग होते हैं जो उस अपॉर्चुनिटी को आगे चल के अपने बिजनेस वेंचर में ट्रांसफॉर्म करते हैं और उसके लिए बहुत कॉन्फिडेंस, कमिटमेंट और बहुत ज़्यादा विजन चाहिए। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि बेसिकली अपॉर्चुनिटी होती क्या है। एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी को डिफाइन किया जाता है कि opportunity is a favourable set of circumstances that creates a need for a new product, service और बिजनेस। अच्छा, इसमें जो फेवरेबल सर्कमस्टांसेस की हम बात कर रहे हैं, अगर आपको याद हो हमारी पहली वीडियोस और जिसमें हमने बात की थी एंटरप्रेन्योरियल प्रोसेस की, तो हमने कहा था आइडिया आपको भी आ सकता है, आइडिया आपके साथियों में से किसी को भी आ सकता है और आइडिया आपको एनवायरनमेंट से भी आ सकता है। और आइडिया आपका स्टैंड अलोन नहीं हो सकता, यानी जो भी बिजनेस आपने क्रिएट करना है वो एक वैक्यूम में क्रिएट नहीं होता, एक पूरा इकोसिस्टम होता है जिसमें आप अपना बिजनेस आइडिया लेते भी हैं और उसको कोशिश करते हैं कि उसको ट्रांसफॉर्म कर सकें इनटू the venture. सो आपके इर्द गिर्द के जो हालात हैं बेसिकली वो आपको बहुत अच्छा आइडिया दे सकते हैं। अच्छा, आइडिया और अपॉर्चुनिटी में फ़र्क होता है, ये भी हम बात करेंगे। चलिए हम बात करते हैं अपॉर्चुनिटी की। आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है जिसके बाद आप कोई नई प्रोडक्ट मार्केट में लेकर आएँ, या आपको लगता है कि कोई नई सर्विस मार्केट में लानी चाहिए, या आपको ये लगता है कि एक अच्छा business obviously from the product point of view या from the service point of view आ सकता है। एक और डेफिनेशन देखते हैं। बिजनेस अपॉर्चुनिटी क्या है? It represents a possibility for the entrepreneurs to successfully fill a large enough unsatisfied need that result in enough sales and profit. यहाँ पर आके बात ज़्यादा क्लियर होती है, यानी आपके इर्द गिर्द, आपके एनवायरनमेंट में, और आप खुद भी बेसिकली चूँकि कस्टमर होते हैं, आपको कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटी नज़र आती है, कोई ना कोई ऐसी प्रॉब्लम, कोई ना कोई अनसेटिस्फाइड नीड आपको नज़र आती है और आपको लगता है कि इस काम के लिए कोई प्रोडक्ट होनी चाहिए या इस प्रॉब्लम के लिए तो कोई सर्विस होनी चाहिए, और आपको लगता है कि ये प्रोडक्ट या ये सर्विस मार्केट में अभी फ़िलहाल अवेलेबल नहीं है या बहुत आसानी से अवेलेबल नहीं है, तो why not कि इस एक अपॉर्चुनिटी को मैं अवेल करूं और मैं अपनी कोई प्रोडक्ट या मैं अपनी कोई सर्विस मार्केट में लेकर आऊं।
जब हम जाएंगे मार्केटिंग साइड की तरफ, एंटरप्रेन्योरियल मार्केटिंग की तरफ, तो हम आपसे ये भी शेयर करेंगे कि बेसिकली होता क्या, आइडेंटिफिकेशन कैसे होती है, कस्टमर की नीड्स एंड वांट्स होती हैं, if they are not fulfilled it is a great opportunity for you. आप कोई प्रोडक्ट और कोई सर्विस लाइए और उनकी ज़रूरत को पूरा कर दीजिए। शर्त क्या है, वो ज़रूरत जब आप पूरी करें तो आपको भी सेल्स और प्रॉफिट मिलनी चाहिए, यानी वो इतनी टेम्परेरी नीड ना हो कि आप प्रोडक्ट को चलाएं और एक दो साल के बाद पता चले कि आपकी मार्केट ही उस प्रोडक्ट के लिए सैचुरेट हो गई है या ख़त्म हो गई है। अच्छा, एक मिसपरसेप्शन भी होती है अपॉर्चुनिटी के बारे में, और वो मिसपरसेप्शन ये है कि बिजनेस अपॉर्चुनिटी को हर सूरत में, आइडिया को हर सूरत में बहुत ज़्यादा यूनिक होना चाहिए। ऐसा हो भी सकता है और ऐसा नहीं भी हो सकता। देखिए, अगर तो आप किसी कंपटीशन में जा रहे हैं या गवर्नमेंट के पास जाना चाहते हैं या जिससे आपने पैसा लेना है उसकी डिमांड है कि उसको कोई बहुत सोशली इनोवेटिव आइडिया चाहिए, तो फिर आप इनोवेटिव आइडिया की तरफ ज़रूर जाएं। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने अपना एक छोटा सा बिजनेस शुरू करना है तो उसको बहुत यूनिक होना चाहिए। यूनिक इस सेंस में होना चाहिए कि आपकी प्रोडक्ट की अपनी एक यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन हो, आपकी मार्केट सेचुरेट ना हो और आपको एग्जैक्टली पता हो कि आपके कस्टमर्स कौन है और उनकी नीड क्या है। उसके अलावा आपकी आप अपने इर्द गिर्द जाइए और जाके इंडस्ट्री में देखिए, बहुत से लोग जिस तरह गारमेंट इंडस्ट्री में हैं, शू इंडस्ट्री में हैं, जूते बेच रहे हैं, उनके जूता जूता ही होता है, बस उसका डिज़ाइन और उसका कंफर्ट लेवल उसको यूनिक बनाता है। सो, ज़रूरी नहीं है आप एंटरप्रेन्योर बनना चाह रहे हैं तो कोई आप बहुत ही out of the box idea लेकर आएँ। एक अच्छा डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट या सर्विस भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है। बात क्या होती है? बात सिर्फ और सिर्फ ये होती है कि आपके पास जो अपॉर्चुनिटी या जो आइडिया है, आप कितने अच्छे तरीके से उसको डेवलप करते हैं, कितने अच्छे तरीके से उसको इम्प्लीमेंट करते हैं और किस तरह से आप अपने ऑपरेशनल और अपने कंट्रोल्स को मैनेज करते हैं ताकि एफिशिएंसी को अचीव कर सकें। एक बात याद रखिए कि अपॉर्चुनिटी इंटरनली और एक्सटर्नली स्टिमुलेटेड भी हो सकती है। आपने देखा होगा बहुत से लोग अपनी एक कंपनी पहले बनाते हैं और फिर उसके बाद वो मल्टीपल प्रोडक्ट्स में डील करना शुरू कर देते हैं, जिसको हम कहते हैं कि it's external stimulation. External stimulation में ये भी आता है कि आप मार्केट में गए और आपने देखा बहुत से लोगों ने एक नया कारोबार शुरू किया है, आपको भी उससे एक आइडिया आता है और आप भी उस कारोबार की तरफ चले जाते हैं। सो एक्सटर्नली स्टिमुलेट होना किसी भी अपॉर्चुनिटी के लिए इट्स क्वाइट फाइन, और आपकी इंटरनल स्टिमुलेशन भी हो सकती है। आपको खुद भी आइडिया आ सकता है, आपकी अपनी कोई पर्सनल डिज़ायर, कोई अपनी पर्सनल नीड। जैसे फॉर एग्जांपल हमारी एक एंटरप्रेन्योर जो हमारे इस कोर्स का हिस्सा बनी, उन्होंने बताया कि किस तरह से उनके चूँकि अपने बेटे को प्रॉब्लम था, उनको जो प्रॉब्लम्स फेस आई, उन्होंने कहा कि ये प्रॉब्लम्स किसी और को फेस ना करनी पड़े, so she created a venture और फिर उसके बाद आ, उन्होंने दूसरों को भी हेल्प की। So this is internal stimulation. आपकी अपनी नीड, अपनी डिज़ायर, अपनी ख्वाहिश, अपनी प्रॉब्लम भी एक अच्छा बिजनेस आइडिया या अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट हो सकते हैं। अच्छा एंटरप्रेन्योर कौन है? अच्छा एंटरप्रेन्योर वो है जो किसी प्रॉब्लम या किसी अपॉर्चुनिटी गैप को अच्छे से रिकग्नाइज कर सके और उसके हिसाब से अपने बिजनेस को फिट कर सके। गलती क्या होती है? गलती ये होती है कि हम क्या करते हैं, हम ये करते हैं कि हमारे इर्द गिर्द कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस जिससे हम खुद बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं, हम उस प्रोडक्ट या सर्विस को लेते हैं और उस प्रोडक्ट और सर्विस के इर्द गिर्द अपने पूरे बिजनेस मॉडल को क्रिएट करते हैं। बाज़ औक़ात हम ये नहीं देखते कि ये प्रोडक्ट या ये सर्विस जो हम मार्केट में लेकर आ रहे हैं is just a better version of someone else product और सर्विस, और उसकी इतनी यूनिक सेलिंग यानी कि उसकी इतनी यूनिक फीचर्स नहीं हैं। सो आप मार्केट में थोड़े अरसे के लिए तो सस्टेन कर सकते हैं, लंबे अरसे तक उस प्रोडक्ट और सर्विस के साथ काम नहीं कर पाएंगे। दिस इज़ अ मिस्टेक जो हम यूजुअली कर जाते हैं जब हम अपॉर्चुनिटी को देख रहे होते हैं। So whenever you are picking an opportunity, आप एक प्रोडक्ट या एक सर्विस ले रहे हैं, मेक इट श्योर आपका बिजनेस मॉडल उस एक प्रोडक्ट और उस एक सर्विस पे कितना डिपेंडेंट है और क्या ये डिपेंडेंट होना भी चाहिए या नहीं होना चाहिए। अपॉर्चुनिटी के बारे में हम और भी ज़्यादा बात करेंगे बिकॉज अपॉर्चुनिटी ही बेसिकली पहला स्टेप है किसी भी एंटरप्रेन्योरियल प्रोसेस का। So see you in the next video.